अभिनेत्री mala sinha का वास्तविक नाम एल्डा सिन्हा था। इनका उपनाम mala sinha, पेशा अभिनेत्री। इनकी हाइट पाँच फुट दो इंच, वजन लगभग सत्तर किलोग्राम, आंखों का रंग काला और बालों का रंग भी काला है। सन 2016 के अनुसार ये 80 वर्ष की उम्र को पार कर चुकी हैं। जन्म स्थान कोलकाता, भारत है। इनके शौक गायन है। इनके विवाद हम साया उन्नीस सौ अड़सठ के सेट पर mala sinha और उसकी सह अभिनेत्री शर्मिला टैगोर के बीच कैट फाइट हो गई थी। लड़ाई के दौरान mala sinha ने शर्मिला टैगोर को थप्पड़ भी मार दिया था। हालांकि लड़ाई का कारण अज्ञात है। mala sinha को दिग्गज कलाकार दादा साहब फाल्के अकादमी पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था, लेकिन उन्होंने पुरस्कार समारोह में भाग लेने से इनकार कर दिया, क्योंकि निमंत्रण कार्ड पर अन्य पुरस्कार प्राप्तकर्ताओं के साथ उनका नाम नहीं लिखा था। दोस्तों, आइए जानते हैं इनके पसंदीदा कलाकार। इनके पसंदीदा अभिनय अभिनेता राज कपूर हैं। पसंदीदा अभिनेत्री नरगिस और विद्या बालन हैं। पसंदीदा गायक लता मंगेशकर हैं। वैवाहिक स्थिति इनकी विवाहित है। इनके हस्बैंड का नाम चिदम्बर प्रसाद लोहानी, जो सन 1966 में जन्मे थे। इनकी शादी की तारीख साल 1966 है। बच्चे, इनके एक बेटी है जिसका नाम प्रतिभा सिन्हा है, जो कि अभिनेत्री हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं इनकी untold stories के बारे में। 60 के दशक की वेटरन actress mala sinha. ऐसा कहा जाता है कि mala sinha एक ऐसी एक्ट्रेस थी जिनके पास हुस्न के साथ हुनर भी था। एक्टिंग के अलावा माला संगीत को लेकर भी बेहद जुनूनी थीं, लेकिन फिल्मों के खातिर उन्होंने अपने सिंगिंग सफ़र की कुर्बानी दे दी। करियर में ज़्यादातर हिट फिल्में देने वाली mala sinha अपने दौर में माला हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस की लिस्ट में भी शामिल थीं, लेकिन उस दौर की सबसे कंजूस एक्ट्रेस भी कहा जाता था। mala sinha ने कभी अपने घर में नौकर नहीं रखे, खुद ही सारा काम करती थीं। पाँच दशक तक बॉलीवुड पर राज करने वाली mala sinha ने बॉलीवुड से तब दूरी बना ली जब उनकी बेटी को फिल्म इंडस्ट्री में कामयाबी नहीं मिली। दोस्तों, mala sinha का जन्म 11 नवंबर को 1936 एक क्रिश्चियन नेपाली परिवार में हुआ था। मूलतः उनके परिवार के लोग पश्चिमी बंगाल के थे, जो बाढ़ में नेपाल आकर बस गए। mala sinha के पापा का नाम अल्बर्ट सिन्हा था।
दोस्तों के चिढ़ाने पर बदल लिया था अपना नाम। बचपन में माला का नाम एल्डा था। स्कूल में उनके साथ पढ़ने वाले बच्चे उन्हें डालडा कहकर चिढ़ाते थे, इसलिए उन्होंने बाद में अपना नाम बदलकर बेबी नजमा रख लिया। जब उन्होंने बतौर बाल कलाकार काम करना शुरू किया तब उन्होंने अपना नाम फिर से बदलकर mala sinha रख लिया। बचपन से ही माला को डांस और म्यूजिक का शौक था और उन्होंने दोनों की ट्रेनिंग भी ली थी। एक्टिंग का हुनर देख फिल्म डायरेक्टर ने दिया था एक्टिंग करने का सुझाव। डांस और गाने में माहिर होने के साथ साथ माला स्कूल के नाटकों में भी पार्टिसिपेट करती थीं। एक दिन उनके स्कूल में एक फंक्शन था जिसमें एक फेमस फिल्म डायरेक्टर आए थे। इस फंक्शन में mala sinha ने एक नाटक में भाग लिया था। जैसे ही नाटक शुरू हुआ और डायरेक्टर ने mala sinha की एक्टिंग को देखा, वो उनके अभिनय के कायल हो गए। फंक्शन खत्म होने के तुरंत बाद ही डायरेक्टर mala sinha के घर चले गए। वहां पर उन्होंने माला के पिताजी से कहा कि आपकी बेटी में एक्टिंग का बेहतरीन हुनर है और वो एक काबिल एक्ट्रेस बन सकती है, इसलिए उसे फिल्मों में काम करने का मौका दिया जाए। डायरेक्टर की बात से माला के पिता जी भी सहमत हुए और इसी के बाद माला ने बतौर बाल कलाकार काम करना शुरू किया। गीता बाली की गुजारिश पर मिला था बॉलीवुड में फिल्मी ब्रेक। mala sinha ने एक्टिंग करियर की शुरुआत बतौर बाल कलाकार एक बंगाली फिल्म जय वैष्णो देवी से की थी। सन उन्नीस सौ बावन में फिल्म रोशनारा रिलीज हुई, जिससे mala sinha ने अपना सिनेमैटिक डेब्यू किया था। इसके बाद वो कई सारी बंगाली फिल्मों में नजर आईं। इसी दौरान माला एक फिल्म की शूटिंग के लिए मुंबई आई थी। यहाँ पर उनकी मुलाकात गीता बाली से हुई। माला की पर्सनालिटी से गीता बहुत इम्प्रेस हुई और उन्होंने डायरेक्टर केदार शर्मा से गुजारिश की कि वो माला को बॉलीवुड में फिल्मी ब्रेक दें। गीता की गुजारिश के बाद केदार शर्मा ने माला को अपनी फिल्म रंगीन रातें में बतौर हीरोइन कास्ट किया। इसके बाद उन्होंने बहुत सारी फिल्में की, लेकिन उन फिल्मों से उन्हें कोई खास पहचान नहीं मिल पाई। दोस्तों, आखिरकार इंतज़ार खत्म हुआ और उन्नीस सौ सत्तावन में रिलीज हुई फिल्म प्यासा। ये फिल्म mala sinha के करियर की बड़ी हिट साबित हुई और यहीं से उनका करियर संवरने लगा। इस फिल्म में वो गुरुदत्त के साथ नजर आई थी। माला से पहले ये फिल्म मधुबाला को ऑफर की गई थी, लेकिन उन्होंने मना कर दिया था, जिसके बाद फिल्म के लिए माला को अप्रोच किया गया।
फिल्मों के लिए दी अपने सिंगिंग करियर को कुर्बानी। बचपन से ही माला का झुकाव एक्टिंग से ज़्यादा म्यूजिक की तरफ था। उन्होंने फिल्मों के अलावा ऑल इंडिया रेडियो में बतौर सिंगर भी काम किया, लेकिन फिल्मों की खातिर उनको अपनी सिंगिंग और एक्टिंग में से एक का चुनाव करना पड़ा था। आखिरकार फिल्मों के लिए उन्होंने अपने सिंगिंग सफ़र पर विराम लगा दिया। पूरे फिल्मी करियर में सिर्फ एक ही नेपाली फिल्म की। इधर जब mala sinha बॉलीवुड में सफलता की सीढ़ी चढ़ने लगी तो दूसरी तरफ उन्हें नेपाली फिल्म इंडस्ट्री से भी फिल्मों के ऑफर आने लग गए। इसके बाद उन्होंने 1966 में नेपाल का रुख किया और नेपाली फिल्म माटी घर में नजर आईं। ये माला की करियर की एकमात्र नेपाली फिल्म रही। इस फिल्म के हीरो एस्टेट कंपनी के मालिक चिदम्बर प्रसाद लोहानी थे। को स्टार से हुआ प्यार और उन्हीं से शादी की, लेकिन तीन बार। फिल्म शूटिंग के दौरान ही माला को अपने को स्टार चिदम्बर प्रसाद से प्यार हो गया था, पर परिवार वालों ने शादी के लिए दोनों के सामने दो शर्तें रखीं। पहली शर्त यह थी कि माला शादी के बाद फिल्मों में काम करना बंद कर देगी और दूसरी ये कि शादी रीत रिवाजों से होगी। माला ने दोनों शर्तें मान भी लीं, जिसके बाद परिवार की रजामंदी से शादी हुई। हालांकि इस शादी की एक और ख़ास बात यह थी कि माला को अपने ही पति से तीन बार शादी करनी पड़ी। सबसे पहले दोनों ने ईसाई विधि से शादी की, फिर हिंदू और लास्ट में कोर्ट मैरिज की। शादी के बाद माला का एक्टिंग के लिए जुनून देखकर उनके पति ने उन्हें एक्टिंग करियर को जारी रखने के लिए सलाह दी। इसी वजह से शादी के बाद माला ने अपने एक्टिंग पर विराम नहीं लगाया। इस वजह से उनके पति से दूर मुंबई में रहना पड़ता था। एस्टेट कंपनी का कारोबार संभालने के लिए उनके पति चिदम्बर प्रसाद भी ज़्यादातर नेपाल ही में रहते थे। माला की एक बेटी भी है जिनका नाम प्रतिभा है। पैसों के लिए कोर्ट में कबूली थी वेश्यावृत्ति की बात। बॉलीवुड एक्ट्रेस की लिस्ट में शामिल mala sinha की ज़िंदगी में भी एक ऐसा वक्त आया था जिसने उनका सुख चैन सब हिलाकर रख दिया था। ये बात उस दौर की है जब एक तरफ mala sinha कामयाबी के चरम पर थीं, तो वहीं फिल्म इंडस्ट्री में ये बातें भी जोरों पर थीं कि वो बेहद कंजूस हैं। यहाँ तक कि उन्होंने अपने घर पर नौकर भी नहीं रखे थे।
वो पैसे बचाने के लिए खुद ही सारा अपना काम किया करती थी। इसी दौरान उनके घर पर इनकम टैक्स विभाग ने छापा मारा। बारह लाख रुपए बरामद हुए। ये पैसे उनके बाथरूम की दीवार से मिले थे, जिसके बाद ये मामला कोर्ट में चला गया। इतनी बड़ी रकम बचाने के लिए उनके पापा अल्बर्ट सिन्हा भी सामने आए। अल्बर्ट के वकील ने तमाम तर्क दिए, लेकिन अदालत पर कोई असर नहीं होते देख अल्बर्ट के वकील ने उन्हें सलाह दी कि इन पैसों को पाने का एक ही तरीका है, माला को लिखित रूप में स्वीकार करना होगा कि उसने ये रुपए रिलेशनशिप से कमाए हैं। माला के लिए स्वयं को यूँ पेश करना आसान कतई नहीं था। आखिरकार माला ने अदालत में एक चौंका देने वाला बयान दिया, जिसे सुनकर वहाँ मौजूद सभी लोग हैरान रह गए। mala sinha ने कोर्ट में ये कहा कि उन्होंने वैश्यावृत्ति करके ये पैसे कमाए हैं। अपने दौर की mala sinha बहुत कामयाब एक्ट्रेस हुआ करती थी। फिल्मों के लिए वो मोटी रकम भी चार्ज करती थी। मां के जैसे ही उनकी बेटी प्रतिभा भी एक्ट्रेस बनना चाहती थी। इसी वजह से उन्होंने भी बॉलीवुड में एंट्री ली, लेकिन कामयाबी उनके हाथ न लगी। बेटी के असफल होने पर mala sinha ने पार्टीज में जाना बंद कर दिया और फिल्मी दुनिया से दूरी बना ली। वो अब लाइमलाइट से काफ़ी दूर रहती हैं। दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक अवश्य करें। धन्यवाद।